नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि तुलसी के पत्तों से कैसे किसी स्त्री को अपने बस में कर सकते हैं। अगर आप किसी ऐसे vashikaran को तलाश रहे हैं जो बहुत आसान हो और जिसे करने के बाद आपको पूरा लाभ भी मिले, तो दोस्तों आज आप तुलसी के पत्तों से ये vashikaran उपाय कर लो, आपका हर कार्य सफल हो जाएगा। आप जो चाहोगे, जिसे बस में करना चाहोगे, चाहे आप अपने प्रेमी को बस में करें, चाहे प्रेमिका को, चाहे स्त्री को, चाहे अपने पार्टनर को, आपको हर कार्य में सफलता मिलेगी। दोस्तों, आप सब लोग जानते ही होंगे हिंदू धर्म के अनुसार तुलसी के पौधे का कितना बड़ा महत्व है। हिंदू धर्म शास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा जिस घर में होता है उस घर में कभी बुरी नज़र नहीं पड़ती, और जो व्यक्ति तुलसी के पौधे की पूजा करता है उसे हर प्रकार का सुख प्राप्त होता है। तुलसी का पौधा आपके घर और आपके जीवन में नकारात्मकता एवं आपके जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करने का अहम हिस्सा निभाता है। जो भी व्यक्ति नित्य ही सुबह स्नान करके तुलसी के पौधे की पूजा करता है उसके जीवन में धन धान्य तो आता ही है, साथ ही उसके जीवन के सौभाग्य में भी वृद्धि होती है। और यही नहीं, जिस घर में तुलसी का पौधा होता है उस घर में कभी भी नकारात्मक ऊर्जाएं नहीं रहती और ना ही कभी कलेश, लड़ाई झगड़े रहते हैं। वह सदैव प्रेम से प्रेरित रहते हैं। तो आइए समय न व्यर्थ करते हुए जान लेते हैं कि तुलसी के पत्ते से vashikaran कैसे करते हैं, कैसे अपने प्यार को पा सकते हैं। इससे पहले दोस्तों वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, तुलसी के पत्तों की vashikaran की क्रिया काफ़ी असरदार मानी जाती है। अपने प्रेमी प्रेमिका का vashikaran करने के लिए आप इस क्रिया का प्रयोग किसी दिन किसी समय भी कर सकते हैं। इसमें समय और दिन की कोई सीमा नहीं है। इस vashikaran क्रिया को करने के लिए आपको सबसे पहले 11 तुलसी के ताज़े पत्ते लेने हैं और उसके बाद आप थोड़े से गुड़ की मात्रा ले लें, यानी कि थोड़ा सा गुड़। अब आप तुलसी के पत्तों को और इस गुड़ को एक मिट्टी के पात्र में रख लें और इसे अच्छे से पीस लें, यानी कि मिक्स कर लें। और आपको इनको पीसते समय इस मंत्र का जाप करना है। इस मंत्र के जाप करने की कोई सीमा नहीं है, पर कम से कम आपको 21 बार तो जाप करना ही है। मंत्र है ओम नमः इच्छा रूपिणी देवी मम अमुख बस में। अमुक के स्थान पर आपको अपने प्यार का नाम बोलना है और जब आपके 21 जाप पूरे हो जाएं या उससे अधिक भी हो जाएं, तब उस गुड़ और तुलसी के लेप को किसी खाने की वस्तु में मिला लें। फिर आपको इसी मंत्र का 11 बार जाप करके उस खाने की वस्तु पर फूंक मारना है। मंत्र एक बार फिर सुन लें, ध्यान से सुनें। ओम नमः इच्छा रूपिणी देवी मम अमुख बस्य में। दोस्तों, आपने खाने की वस्तु में मिला लिया, 11 बार मंत्र का जाप करके 3 बार फूंक भी मार दिया। अब आपको उस खाने की वस्तु से एक निवाला आपको खुद ग्रहण करना है। उसके बाद अगर हो सके तो ये खाने की वस्तु उसे खाने के लिए दे दें जिसे आप पाना चाहते हैं, अपने प्यार को, अपने प्रेमी को, अपने पार्टनर को, जिसे आप अपने प्यार में विलीन करना चाहते हैं। ये ये बहुत ही शक्तिशाली, अत्यंत शीघ्र सफल vashikaran है। ये अपना असर बहुत ही जल्दी दिखाता है। तो अगर आप उसे नहीं खिला सकते तो आप इस खाने की वस्तु को कहीं बाहर जाकर बहते साफ पानी में प्रवाहित कर दें और उसका 3 बार नाम लेकर ही प्रवाहित करें। दोस्तों, आपका प्यार आपके लिए तड़पेगा, आपसे मिन्नतें करेगा, आपको पाने के लिए सब कुछ छोड़कर आएगा आपके पास। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं और अगर आप भी भगवान Shri Krishna से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा अवश्य ही लिख दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।